Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, जनरल साइंस का आज पार्ट 15 है, जिसमें हम देखेंगे टॉप 25 एमसीक्यूज जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों, यह वीडियो डेली शाम को आपको 8 बजे प्राप्त हो जाएगा। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करिए। और दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में जरूर शेयर करिए। और आज के वीडियो का टारगेट है फोर के, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और आज का पहला क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो देखिए कि अमीबा और मलेरिया परजीवी को प्रोटोजोआ श्रेणी में रखा जाता है, ठीक है। और देखिए आपको पता होगा कि मलेरिया जो रोग होती है मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से होती है और ये कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है। देखिए एंजाइम की अगर हम बात करें और न्यूट्रोफिल्स की बात करें तो देखिए एंजाइम हमारे पेट में जितने भी भोजन है उसको पचाने में आवश्यक जो है होते हैं, यानी कि ये जो है भोजन को पचाने में जो है हेल्प करते हैं, ठीक है। एंजाइम जैसे आपको पता होगा कि जो हमारी मुंह में जो मुंह की जो लार होती है उसमें हम देखते हैं कि जो टाइलिन नाम की एंजाइम पाई जाती है, ठीक है। और देखिए न्यूट्रोफिल्स क्या होता है, तो देखिए एक जो है सफ़ेद रक्त कोशिकाएं होती है और ये हमारे देखिए कि जितने भी मेनली क्या होता है कि जो जीवाणु से जो संक्रमण रोग होते हैं उससे लड़ने में हमारे शरीर को जो है मदद करती है, ठीक है, न्यूट्रोफिल्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य की आंसू में कौन सा एंजाइम होता है, ठीक है। तो देखिए अलग-अलग जगह पे हम देखते हैं कि जो हमारे शरीर के अलग-अलग भागों में अलग-अलग तरह के एंजाइम पाए जाते हैं। जैसे मैंने बताया कि टाइलिन लार में पाया जाता है, ठीक है। तो इस तरह के जो अभी बताया कि जो आंसू में कौन सा जो एंजाइम होता है वो है लाइसोजाइम, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें लैक्टिक अम्ल, विटामिन के और लिम्फोसाइट की अगर हम बात करें तो देखिए लैक्टिक अम्ल क्या है, ये हमारी मांसपेशियों में अगर जमा हो जाती है जिसके कारण हमारे मनुष्य को जो है जो थकान महसूस होने लगती है, लैक्टिक अम्ल, ठीक है। विटामिन के कई बार मैंने बताया कि ये अगर इसकी कमी हो जाती तो रक्त का थक्का जो है नहीं बन पाता, यानी कि ये रक्त का थक्का बनने में यानी कि क्लॉटिंग में जो है हेल्प करता है विटामिन के, ठीक है। लिम्फोसाइट क्या होता है कि ये हमारे जो रक्त है उसकी प्लाज्मा में एंटीबॉडी जो है निर्मित करता है, ठीक है, लिम्फोसाइट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? तो देखिए कौन से ऐसा जो हमारी कोशिकाएं हैं जो डीएनए रखता है, तो देखिए इसमें उसमें देखिए कि ये कौन सा अंग है, कोशिकांग है, ठीक है। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है बायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए माइटोकॉन्ड्रिया को आप लोगों को पता होगा कि पावर हाउस कहते हैं, ठीक है। क्यों कहते हैं, तो देखिए कि देखिए माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत हम देखते हैं कि सेलुलर रेस्पिरेशन होता है, यानी कि कोशिकीय श्वसन होता है इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंतर्गत क्या होता है कि इसमें हम देखते हैं कि इस रेस्पिरेशन के अंतर्गत इसके बाद में क्या होता है, एटीपी, एटीपी प्रोडक्शन होता है, ठीक है। और इसका जो स्टोरेज भी होता है एटीपी का, और इसका ट्रांसपोर्टेशन भी होता है। और इसीलिए हम इसको एक तरह से हम कहते हैं कि जो है पावर हाउस कहते हैं, यानी कि इन तीनों कार्यों करने के कारण जो है इसको हम एक तरह से पावर हाउस के नाम से जानते हैं, पावर हाउस ऑफ सेल, ठीक है। और माइटोकॉन्ड्रिया की जो खोज की थी अल्टमैन ने 1886 में इसकी खोज की थी माइटोकॉन्ड्रिया।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस रक्त वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है? तो कौन सा ऐसा रक्त का समूह है, इनकी ब्लड ग्रुप है जिसमें एंटीबॉडी नहीं पाया जाता, वो है ए बी, ठीक है। इन सारी चीज़ में पाया जाता है। देखिए एंटीबॉडी जो भी हमारे ब्लड ग्रुप है इसके लगभग इसमें हम देखते हैं कि अपोजिट होता है। जैसे ए ब्लड ग्रुप अगर है तो उसमें बी एंटीबॉडी होता है और बी अगर है तो उसमें ए होता है, और ए बी में अभी हमने बात की इसमें कुछ नहीं होता है। ओ में क्या होता है, ए बी होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए एंटीजन एक चीज़ और है कि जैसे एंटीजन में सेम अगर ब्लड ग्रुप है तो उसमें सेम चीज़ें इसमें पाई जाती है, ओ में इसमें एंटीजन नहीं होते हैं। यहाँ पे अगर क्वेश्चन आया कि कौन सा ऐसा ब्लड ग्रुप है जिसमें एंटीजन नहीं पाया जाता, वो है ओ, ठीक है। और कौन सा ऐसा ब्लड ग्रुप है जिसमें हमने एंटीबॉडी नहीं पाया जाता, वो है ए बी, ठीक है। देखिए एंटीबॉडी क्या है, एक प्रोटीन एक है जो हमारे जो शरीर को जो है प्रतिरक्षा का एक प्रणाली है और एक इसकी जो है प्रतिरक्षा की हमारे शरीर को जो है रक्षा कर, करती है ये प्रोटीन्स, ये एंटीबॉडी, ठीक है। और इस एंटीबॉडी को इम्यूनोग्लोबिन भी कहते हैं, ठीक है, इम्यूनोग्लोबुलिन कहते हैं, ठीक है। इसको आईजी इसको डिनोट करते हैं, ये कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है, इनकी जो प्यूरिफिकेशन होता है रक्त का, ब्लड का, तो ये कहाँ होता है? तो देखिए किडनी में तो होता ही है, सबको पता है। इसके अलावा देखिए फेफड़ा, यकृत यानी कि लीवर, इन सभी में हमारे रक्त का जो है ये शुद्धिकरण होता है, प्यूरिफिकेशन होता है। देखिए लीवर की हमने बात की थी कल परसों, अब मैंने क्वेश्चन पूछा था, सबसे जो बड़ी ग्रंथि है वो यकृत यानी कि लीवर है, ठीक है। और कई बार एग्जाम में पूछा गया और आप सभी ने इसका राइट आंसर भी दिया है। और लीवर क्या काम करता है, ग्लाइकोजिन को जो है ग्लाइकोज, ग्लाइकोज में बदलने का काम करता है लीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब स्तंभ मूल यानी कि जिसको कहते हैं स्टील रूट किसमें पाई जाती है? तो देखिए जड़ें के बहुत से प्रकार होती है, तो उसमें स्टील रूट किसमें पाई जाती हैं, तो ये गन्ने में जो है अब स्तंभ मूल इनकी रूट पाया जाता है। देखिए अगर स्तंभ मूल की अगर हम बात करें तो देखिए स्तंभ मूल आपने देखा होगा कि जो बरगद की पेड़ है और उसमें ऊपर से नीचे जो है लटकी हुई काफ़ी सारी रूट होती हैं, उसको जो है हम एक तरह से देखते हैं कि इसको कहते हैं स्तंभ मूल, ठीक है, बरगद के पेड़ में पाए जाते हैं, उसके तने से लटके हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? तो देखिए पौधे नाइट्रोजन को एक तरह से नाइट्रस के रूप में ये ग्रहण करते हैं, ठीक है। और देखिए जो नाइट्रोजन जो हमारे वायुमंडल में जो मुक्त नाइट्रोजन है उसको जो है कुछ ऐसे फसलें हैं जैसे दलहनी फसलें, उसकी जड़ों की जो गांठें होती हैं उसमें जो है एक प्रकार का एंजाइम पाया जाता है, वो एक तरह से मुक्त नाइट्रोजन को नाइट्रस में बदल देते हैं और इसलिए ऐसी जो दलहनी फसल है उसको नाइट्रोजन की आवश्यकता ज़्यादा नहीं पड़ती क्योंकि उनकी जड़ें मुक्त नाइट्रोजन को नाइट्रस में कन्वर्ट कर देती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्त जमने में कौन सा तत्व सहायक होते हैं? देखिए अभी हमने बात की थी विटामिन के की, के ये ब्लड क्लॉटिंग में इनके जमने में सहायता करते हैं, तो लेकिन इसके अलावा इनकी कैल्शियम भी रक्त को जमने में जो है सहायक होते हैं, ठीक है। कैल्शियम का देखिए कि जो एटॉमिक नंबर है ट्वेंटी है और कैल्शियम कमी से लोगों के अंदर, व्यक्ति के अंदर एक हाइपोकैल्सीमिया रोग हो जाता है और जिसके कारण होता है खून में बहुत सारी गड़बड़ी हो जाती है, जिसके हम कारण हम देखते हैं इनको जो हाई बीपी यानी कि ब्लड प्रेशर की जो है समस्या भी उत्पन्न हो जाती है हाइपोकैल्सीमिया में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या सर्वप्रथम किसने की थी? तो देखिए हाइड्रोजन की जो स्पेक्ट्रम है इसकी व्याख्या सबसे पहले नील्स बोर ने की थी, ठीक है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या की थी नील्स बोर ने। देखिए रदरफोर्ड आपको पता होगा कि 1920 में इन्होंने जो है प्रोटॉन की खोज की थी। और देखिए डाल्टन की अगर हम बात करें तो देखिए डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत का इनकी जो है इनने द्रव्यमान संरक्षण का नियम दिया था और इसके अलावा उन्होंने स्थिर अनुपात का नियम भी इन्होंने दिया था डाल्टन ने। अगला क्वेश्चन है, बैटरी में किस प्रकार के एसिड का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए कि बैटरी कई प्रकार के होती है। तो यहाँ पे देखिए कि जो हम बात कर रहे हैं कि जो हमारे घरों में इन्वर्टर इन सारी चीज़ में होती है, तो उनमें देखिए कि ये सल्फ्यूरिक एसिड के जो प्रयोग किया जाता है, ठीक है। देखिए बैटरी दो प्रकार की होती है, एक होती है प्राथमिक जो सेल होती है, प्राथमिक बैटरीज होती हैं, और एक द्वितीयक। तो देखिए इसमें क्या होता है कि जो प्राथमिक जो सेल होती है उसमें केवल हम एक ही बार चार वो जो है हम उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने देखा होगा कि जो हमारे घड़ियों में या जो टॉर्च है उसमें, तो उनको पुनः चार्ज नहीं किया जा सकता। लेकिन जो द्वितीयक सेल होते हैं, एक तरह से बैटरीज होती हैं, वो जो है बार बार चार्ज किया जा सकता है, ठीक है। जैसे ये हो गया निकल कैडमियम की जो सेल्स होती हैं। और इसके अलावा देखिए कि जो सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला होता है कि एच टू एस ओ फोर। और देखिए कुछ दिन पहले मैंने बताया कि जो शुष्क सेल होती है उसमें जो है ग्रेफाइट का यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीज के खोल यानी कि जिसको हम कहते हैं सीड कोट के में जो है उपस्थित सभी संरचनाएं कहलाती हैं। तो देखिए कि जो बीज की खोल है यानी कि इसकी जो बाहरी हिस्सा होता है एक तरह से हम उसको क्या कहते हैं, गिरी या कर्नेल कहते हैं, ठीक है। तो बीज की जो चारों तरफ से जो भाग होता है बीज के, उसको हम कहते हैं कर्नेल या गिरी। आप इस फिगर में देख रहे होंगे ये है जो हमारे कॉर्न है मक्के, उसके एक स्ट्रक्चर है कर्नेल का, ठीक है। इस तरह की जो बाहर के आवरण होता है उसको हम जो है कर्नेल या गिरी कहते हैं, ठीक है। देखिए बीज के बहुत जो अलग अलग पार्ट होते हैं, जैसे इसमें टिप टिप कैप होता है, जर्म होता है, एंडोस्पर्म होता है और पेरिक्रैप होता है। तो अलग अलग चीज़ें जो है इसमें अलग अलग स्ट्रक्चर इसमें होती हैं बीजों के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान यानी कि पेड़ी के खेत के लिए सबसे उपयुक्त उर्वरक क्या है? तो देखिए धान की जो खेती के लिए जो उर्वरक होती है वो एक तरह से हम देखते हैं सहजीवी या असहजीवी साइनोबैक्टीरिया, ठीक है। तो देखिए धान की जो फसलें होती है उसमें पानी में बहुत सारे ऐसे सहजीवी या असहजीवी साइनोबैक्टीरिया होते हैं, वो एक तरह से उर्वरक का काम करते हैं। जैसे मैंने कुछ टाइम पहले बताया था कि जो है ये जो जैसे एजोला हो गया, ठीक है। तो एजोला क्या है, एक तरह से एक जो है साइनोबैक्टीरिया है, ठीक है, जो धान की खेती के लिए बहुत ही अच्छा उर्वरक का काम करता है। अगर आपको कोई और एग्जाम्पल याद आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन क्या होता है? तो देखिए अमोनियम क्लोराइड का जो जलीय विलयन होता है वो क्षारीय होता है। देखिए क्षारीय चीज़ यानी कि इसका पीएच की वैल्यू कितना होगा, जीरो से सेवन के बीच में होगा, ठीक है। यहाँ पे उदासीन की है तो दैट जिसकी कोई भी ऐसा विलयन जिसकी पीएच वैल्यू सेवन होगा उसको हम कहेंगे उदासीन विलयन, और उसके ज़्यादा अगर फोर्टीन तक होती है सेवन से ऊपर तो उसको क्या कहते हैं, सॉरी यहाँ पे सेवन से फोर्टीन होगा क्षारीय, और ये क्या होगा, ये जीरो से सेवन ये एसिडिक होगा, ठीक है। तो जीरो से सेवन एसिडिक और सेवन से फोर्टीन ये हमारा क्षारीय होता है, एल-, एल्कलाइन होता है, ठीक है, और सेवन जो है उदासीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि उत्तेजना से संबंधित है? तो देखिए कौन सी ऐसी ग्रंथि है जो उत्तेजना यानी कि उससे संबंधित रखता है, तो यह अधिवृक्क जिसको हम कहते हैं एड्रेनल ग्रंथि, ठीक है। देखिए पीयूष ग्रंथि हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है, और देखिए एड्रेनल ग्रंथि इनके अधिवृक्क का क्या काम होता है, और देखिए ये केवल केशरी जीवों में पाए जाते हैं, जिनकी ऐसे प्राणी जिनमें बोन मारे होते हैं, इनकी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उसको केशरी की जीव कहते हैं, और इनमें ये पाया जाता है, और ये अंतःग्रह, अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, और ये हमारे गुर्दे के ऊपर स्थित होती है, ठीक है। और देखिए इसका मेन काम क्या होता है कि जब तनाव की स्थिति में ये हार्मोन रिलीज करता है एड्रेनल ग्रंथि, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा, किस भाषा जो है इसमें किस भाषा के शब्द से हुई है? तो देखिए अलग-अलग जो है इस तरह की बॉटनी के बहुत सारे जो है भाषाएं हैं और उसकी जो शब्द है वो लैटिन से लिया गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। और देखिए जो बॉटनी शब्द की जो, जो जनक कहते हैं, इनकी बॉटनी का जो जनक कहे जाने वाले वो है थियोफ्रस्ट, और जीव विज्ञान के जनक कहे जाते हैं अरस्तु। तो देखिए कुछ चीज़ें इस प्रकार के भी पूछे जाते हैं एग्जाम में, आप लोग अच्छे से ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधों में गैसों का आदान प्रदान के लिए क्या होता है? तो देखिए पौधों में जो, जो गैस है उसका आदान प्रदान के लिए रंध होता है, जिसको हम कहते हैं स्टोमेटा कहते हैं, ठीक है। और देखिए ये रंध क्या काम करती है, बाष्पोत्सर्जन यानी कि वाटर वेपोराइजेशन का काम करती है। और एक तरह से इस, इसमें जो ये पत्तियों में पाए जाते हैं, आप इस फिगर में देख रहे होंगे इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें, इसको हम कहते हैं रंध कहते हैं, ठीक है, इनकी स्टोमेटा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, TV set, computer, radio set, इनमें जो है इलेक्ट्रिक चार्ज को स्टोर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो देखिए इनमें इलेक्ट्रिक चार्ज को एक तरह से देखिए स्टोर करने के लिए हम देखते हैं कैपेसिटर का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए कैपेसिटर, इसको हम ये और चीज़ें जैसे पंखे, इन सारी चीज़ में क्या होता है, कंडेंसर होता है, ठीक है। तो ये इस तरह का फिगर देख रहे हैं इसमें होता है। और इसकी वजह से क्या होता है कि आपने देखा होगा कि, कि कैपेसिटर या पंखे ये हमारे टीवी, कूलर, इन सारी चीज़ में होता है, या इवन, इवन फ़ैन में होती है। तो जिसकी ये क्या होता है कि उसमें इलेक्ट्रिक चार्ज स्टोर रहता है, और कई बार देखा होगा कि ये चेंज करने पर पंखे की जो स्पीड भी बढ़ जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी भी तेलीय फर्श पर चलना मुश्किल क्यों होता है? तो देखिए तेलीय जो हमारी फर्श होती है वो क्या होता है, उसमें घर्षण बल घर्षण बल जो होता है बहुत कम होता है, क्योंकि देखिए हमारे चलने फिरने के लिए एक जो है एक घर्षण बल की आवश्यकता होनी चाहिए, यानी कि एक ऐसा इतना स्लिपरी नहीं होनी चाहिए ताकि उसमें हम फिसल जाएं। यानी कि देखिए घर्षण बल होने के कारण ही हम जो है अपने जो है धरती पर चल सकते हैं। और देखिए घर्षण बल क्या होता है, एक प्रकार का विरोधी बल होता है जो किसी भी वस्तु के गति के विरुद्ध काम करते हैं। तो देखिए अगर कोई भी घर्षण बल नहीं होगा तो जो है कोई भी चीज़ें सड़क पर भी नहीं चल सकती है, ठीक है। तो इसका मेन कारण है कि घर्षण बल बहुत ही कम हो गया। अगर ये हम तेलीय फर्श होगा उसमें घर्षण बल बहुत कम होता है, जिसके कारण हम फिसल जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिराज का कारण क्या है? तो देखिए मिराज का कारण क्या है यहाँ पे, तो देखिए मिराज का मेन कारण क्या है, प्रकाश का कुल आंतरिक परावर्तन, ये मिराज होने के जो है एक मुख्य कारण है, ठीक है। देखिए जो इसका कुल आंतरिक परावर्तन, देखिए एक तरह से हम देखते हैं कि जो मिराज में हम देखते हैं कि एक ऑप्टिकल भ्रम है, जिसमें हम देखते हैं कि प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। और इसमें क्या होता है कि जब गर्मियों में ज़मीन के जो ऊपर जो हवा होती है वो गर्म हो जाती है, और इसलिए हम देखते हैं कि जो ऊपर की जो हवा है वो जो नीचे की तुलना में जो है दुर्लभ होती है, और और जो माध्यम से दूर की वस्तु या आकाश की जो विस्थापित छवि का निर्माण करती है, और इसको ही हम क्या कहते हैं, मिराज कहते हैं, ठीक है। और ये रेगिस्तान की ऐसे इलाकों में इस तरह की जो है ज़मीन के ऊपर जो हवा गर्म हो जाती है और दूर से कोई चीज़ जो है उल्टी दिखाई देती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब अभिकारक यानी कि रिएक्टिव और उत्प्रेरक जिसको हम कहते हैं कैटलिस्ट दोनों की भौतिक अवस्थाएं भिन्न भिन्न होती है तो उसको जो है कौन सा उत्प्रेरक कहलाता है, ठीक है। तो देखिए अगर दोनों की जो अवस्थाएं अगर भिन्न भिन्न होगी तो उसको हम क्या कहेंगे, विषमांग उत्प्रेरक कहेंगे। लेकिन यहाँ पे अगर उनकी भौतिक अवस्थाएं जो है समान होंगी तो उसको हम क्या कहेंगे, समांग उत्प्रेरक कहेंगे। इनकी जो है यहाँ पे विषमांग में भिन्न भिन्न जिसमें भौतिक अवस्थाएं होंगी इसमें समान होंगी। देखिए धनात्मक उत्प्रेरक क्या होती है कि जिसमें हम देखते हैं कि जो जो किसी भी रासायनिक क्रिया की वेग को बढ़ा देता है उसको धनात्मक उत्प्रेरक कहते हैं, और जो घटा देता है उसको ऋणात्मक उत्प्रेरक कहते हैं। देखिए उत्प्रेरक यानी कि कैटलिस्ट क्या होता है, किसी भी पदार्थ, कोई भी ऐसा पदार्थ जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया का वेग को जो है परिवर्तित कर देता है उसको हम क्या कहते हैं, उत्प्रेरक या कैटलिस्ट कहते हैं। और इसकी खोज की थी बर्जिलियस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो देखिए स्पर्मोलॉजी में हम देखते हैं कि इसमें जो बीजों का अध्ययन किया था स्पर्मोलॉजी। देखिए यहाँ पे घास, वार्षिक वलय और पैलिनोलॉजी, ये इसके बारे में अगर हम बात करें तो देखिए घास का अध्ययन किया जाता है एग, एग्रोस्टोलॉजी के अंतर्गत, और जो वार्षिक वलय जिसके हम देखते हैं कि जो पौधों की यानी वृक्षों की जो एनुअल रिंग होती है उसका, उसके थ्रू हम उसकी आयु की गणना की जाती है, और इसकी जो स्टडी होती है डेंड्रो डेंड्रो डेंड्रोक्रोनोलॉजी होता है, ठीक है। और परागकणों का जो अध्ययन होता है वो पॉलिनोलॉजी के अंतर्गत हम देखते हैं परागकणों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की रेशा किससे प्राप्त होता था? देखिए पका जो कपास की जो रेशे हैं वो हम देखते हैं कि बीजों के बीजों से ही प्राप्त होती है, क्योंकि आपने देखा होगा फिगर में आप देखिए कि इस तरह की जो बीज होती है वहाँ से ही एक तरह से हम देखते हैं कि ये कपास निकलती है, ठीक है। और देखिए एक कल परसों मैंने ये कराया था कि जो सेलुलोज जो सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है, ये कपास में पाई जाती है, नाइन्टी प्रतिशत ये सेलुलोज इसमें पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कैंसर एक जानलेवा बीमारी क्यों है? तो देखिए कैंसर में क्या होता है, जब भी कोई कैंसर की बीमारी होती है तो इसमें हम देखते हैं कि जो कोशिका या कोशिका के समूह का असामान्य रूप से जो है या अव्यवस्थित रूप से उसकी वृद्धि हो जाती है, जिसके कारण देखते हैं कि वो हमारे अन्य जो हमारे जो हमारी अन्य जो कोशिकाएं हैं उसको नष्ट कर देती है। और इसमें हम देखते हैं कि अन्य जो हमारी ऊतक है टिश्यू उस पर जो है आक्रमण कर देती है, ठीक है। और इसमें हम देखते हैं कि जो जो कैंसर की जो कोशिका है रक्त और लसिका प्रणाली के माध्यम से पूरे शरीर में ये फैल जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एल्कीन का सामान्य सूत्र यानी कि फॉर्मूला क्या है? तो देखिए एल्कीन का जो सामान्य फॉर्मूला है वो है C N H two N है। और देखिए ये है एल्केन का फॉर्मूला और ये एल्काइन का फॉर्मूला है, ठीक है। तो कई बार ये चीज़ भी पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से निम्न में से कौन सा हार्मोन एक स्टेरॉइड है? तो देखिए यहाँ पे इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा एस्ट्रोजन है, ठीक है, इसका राइट आंसर। और देखिए एस्ट्रॉइड हार्मोन जो है तीन अंतःस्रावी अंगों द्वारा निर्मित होती है और वो कौन कौन से हैं? वो है हमारी टेस्टिस हो गया, ओवरी और एड्रेनल, ठीक है। और देखिए इसमें ये जो हार्मोन है ये कोलेस्ट्रॉल से ही प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अब आपका आज का क्वेश्चन है, एलिजा इनकी या एलाइजा टेस्ट किसके लिए किया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। Thank you for watching this video, have a wonderful day ahead.